नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको पता है कि अब चलते बाजार में आपको खबरें देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पे फेड के देखिएगा साथ साथ अब आरबीआई भी एक्शन लेना कल से शुरू करेगा। तो अगर आप नहीं चाहते हैं कि अचानक से कोई खबर और मार्केट का सिनेरियो चेंज हो जाए और आपको ना पता चले, तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं। और लाइव मार्केट में मैं यहाँ पे बताता हूँ कि मार्केट कब अप ट्रेंड में जाने वाला है और कब डाउन ट्रेंड में, जाके क्रॉस वेरीफाई करिएगा। ग्यारह बज के नौ मिनट पे बताया था। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 240 पॉइंट का अप ट्रेंड देखने को मिला था। मिस नहीं करना चाहते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा। रात के 11-1 बजे देखिएगा, मैं आपको अपडेट भी करूंगा कि कल सिनेरियो कैसा रहेगा, कौन सी अपडेट आने वाली है, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें बुलार्ड साहब बोलेंगे और उसका भी रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एफ आई आईज वही सिनेरियो देखने को मिल रहा है, लाइक पहले से कॉशियस थे और जैसे ही ट्रेंड चेंज हुआ, इंडिकेटर चेंज हुए, वैसे ही तुरंत वहाँ पे सेलिंग कर दी। सेलिंग आपको लग रहा होगा कि आज केवल 2800 करोड़ की हुई होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लगातार अगर आप देखेंगे 5 दिन का सिनेरियो, 5 ट्रेडिंग सेशन का, और अगर आप 2 ट्रेडिंग सेशन मिस कर देते हैं तो लगातार सेलिंग देखने को मिली है जैसे ही मार्केट के इंडिकेटर्स चेंज हुए। आप देख सकते हैं कल 5000 करोड़ की थी, आज 2800 की थी, उससे पहले भी 2800 की थी, फिर 2500 की थी। तो आप समझ सकते हैं कि सिनेरियो, सेम सिनेरियो में आपको चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि जहां पे देखिएगा इंडिकेटर मार्केट के अपोजिट साइड में जाएंगे, तुरंत आपको देखिएगा रिएक्शन देखने को मिलेगा। और वही सेम सिनेरियो चीज़ हुई, देखिएगा अट्ठारह दो सौ पे भी मैंने बताया था, 18,000 पे बताया था कि बी कॉशियस। और अभी भी देखिएगा, मैं फिर से बता रहा हूं कि ये आपको जो डिप मिल रहा है ये अपॉर्चुनिटी है। ये जो डिप मिल रहा है हर चीज़ प्राइस इन हो रही है, चाहे वो 114 डॉलर का डॉलर इंडेक्स हो, चाहे वो 81 का देखिएगा आपका रुपी हो, इंडियन रुपी हो, यूएसडी हो, चाहे जो भी चीज़ हो, ये सब प्राइस इन होगा। और प्राइस इन होने के बाद आपको वन वे देखिएगा बुल रन देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख रहे हो कि 114 डॉलर पे आपको डॉलर इंडेक्स देखने को मिला। ये कॉशियस है, बिल्कुल है, लेकिन मार्केट इसको फैक्टर इन कर रहा है, प्राइस इन कर रहा है। जैसे ही देखिएगा इसमें जरा सा भी डाउन ट्रेंड होता है, मार्केट पुश देगा। जैसे कि आज आपको सिनेरियो देखने को मिला 200 पॉइंट 300 पॉइंट हम लोग को निफ्टी बैंक में मिले। टाइम टू टाइम मैंने अपडेट भी किया आपको। तो ये कह रहे हैं कि सब कुछ ये प्राइस इन हो रहा है, जल्दी देखिएगा प्राइस इन हो जाएगा, फिर आपको फिर से एक बहुत ही बढ़िया मार्केट, बहुत ही तेजी वाला मार्केट देखने को मिलेगा। जस्ट थोड़े थोड़े शॉक्स देखिएगा टाइम टू टाइम लगते रहेंगे, उसके लिए प्रिपेयर्ड रहिएगा। लेकिन आप जैसे ही देखिएगा शॉक्स मिलते हैं आपको, आप अच्छे इन्वेस्टमेंट कर दो, आप अच्छे फंडामेंटल स्टॉक्स को बाय कर लो, आप थोड़ा सा टाइम दो, दो महीने का तीन महीने का, आपको बढ़िया बेहतरीन रिटर्न मिलेंगे। तो थोड़ा सा कॉशियस रहने की ज़रूरत है, बट जैसे ही देखिएगा 113 डॉलर की तरफ बढ़े डॉलर इंडेक्स अचानक से, तो समझ लीजिएगा मार्केट का सिनेरियो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एज सच सब कुछ प्राइस इन हुआ है, चाहे आप टू ईयर बॉन्ड यील्ड कहें, चाहे टेन ईयर कहें, चाहे समथिंग कुछ, कुछ भी कहें, बहुत ज़्यादा तेजी थी। उसके बाद देखिएगा थोड़ा सा डाउन ट्रेंड, थोड़ा सा रिलैक्सेशन देखने को मिला है। लेकिन ये कंफर्म है कि अमेरिका में रिसेशन देखने को मिलेगा, क्योंकि चेंजेस काफ़ी ज़्यादा आ चुके हैं। टू ईयर और टेन ईयर बॉन्ड यील्ड में आपको देखिएगा काफ़ी वाइड रेंज ऑफ गैप देखने को मिल रहा है। तो ये सब इंडिकेशन है, टेक्निकल इंडिकेशन है कि रिसेशन आने वाला है, तो उसके लिए भी प्रिपेयर्ड रहिएगा। लेकिन डे टू डे स्ट्रैटेजी में आपको जैसे ही डिप मिले वैसे ही देखिएगा आप एसआईपी करिए, और जैसे ही बाउंस बैक मिले तो आप वहां पे प्रॉफिट बना सकते हैं। कल मार्केट में तेजी क्यों देखने को मिलेगी? बिटकॉइन में काफी बढ़िया लेवल देखने को मिला है, 19,000 का लेवल देखिएगा होल्ड किया और उसके बाद 20,000 का लेवल इस समय होल्ड करा है। पाँच पाँच परसेंट की तेजी अगर क्रिप्टो करेंसी में देखने को मिल रही है, it means US market ने एक सॉलिडिटी दिखाई है, एक बॉटम दिखाया है, एक देखिएगा रेंज दिखाई है कि एक शॉर्ट कवरिंग का पुश देखिएगा यहां से आपको डोजोन्स से देखने को मिलेगा, क्रिप्टो से देखने को मिलेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी क्लोजिंग नहीं हुई है, क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी के लिए जो आपको क्रिप्टो करेंसी में तेजी देखने को मिली है, ये इंडिकेशन है कि कल संभलने के आसार ज़्यादा हैं और आपको केवल डे टू डे स्ट्रैटेजी बनानी है ताकि जैसे ही बाउंस बैक आए आप तुरंत ट्रेड करके एग्जिट करें। और थोड़ा सा रिलैक्सेशन आपको यूएसडी आईएनआर में भी देखने को मिल रहा है। तो ये सारे छोटे-छोटे इंडिकेशन है कि कल मार्केट एक शॉर्ट कवरिंग दे सकता है। तो कल देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ हुई है वो है बिटकॉइन। बिटकॉइन में जो आपको सिनेरियो देखने को मिला ये सबसे अच्छा सिनेरियो है कि यहाँ पे पूरी तरीके से देखिएगा एक अच्छी फुल फ्लेज तेजी देखने को मिल रही है। जितने भी टॉप क्रिप्टो करेंसीज हैं, जितनी भी टॉप क्रिप्टो, चूंकि पहले क्रिप्टो ही गिरते हैं, इंडिकेट करते हैं, उसके बाद देखिएगा आपको इक्विटी मार्केट गिरता हुआ देखने को मिलता है। तो अगर पहले क्रिप्टो ने बाउंस बैक कर दिया है, शॉर्ट कवरिंग दे दी है, तो इसका मतलब है कि कल मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कमोडिटी मार्केट में भी थोड़ी सी राहत देखने को मिली है, थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग आई है। तो मेटल में भी देखिएगा शॉर्ट कवरिंग है, मेटल भी एक एसेट क्लास है, एक मार्केट है, इसमें भी देखिएगा थोड़ा सा रिलैक्सेशन आया है, थोड़ा सा जंप आया है, ये भी एक इंडिकेशन है। और अगर आप देखेंगे डो जोन्स में तो यहाँ पे 311 पॉइंट अप है डो जोन्स, और देखिएगा नैस्डैक 180 पॉइंट अप है। तो आप समझ सकते हैं कि काफी अच्छा सिनेरियो ग्लोबल सेंटीमेंट के थ्रू देखिएगा देखने को मिल रहा है कल के लिए, तो रेडी रहिएगा। अभी देखिएगा सत्रह हज़ार का लेवल निफ्टी फ्यूचर होल्ड कर रहा है, लेकिन मेरा मानना है कि कल का रेजिस्टेंस रहेगा सत्रह, देखिएगा पहले तो 120 का, और अगर ये ब्रेकआउट होता है तो सत्रह एक सौ पचहत्तर बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेंगे कल के। शॉर्ट कवरिंग देखने को मिले, प्रॉफिट लीजिए, एग्जिट करिए। फिर अगर आप सपोर्ट की बात करेंगे तो देखिएगा सोलह नौ सौ साठ इंपॉर्टेंट है, और ये टूटता है तो सोलह आठ सौ चालीस बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। निफ्टी बैंक की बात करेंगे तो अड़तीस हज़ार का सपोर्ट, आपको एक ही सपोर्ट लेके चलना है। और ऊपर की तरफ अगर आप बात करेंगे तो अड़तीस सात सौ पचास आपको देखिएगा सेकेंड रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो इस पे फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.